बच्चों, मैं सुनीता कपूर एक बार हिंदी कक्षा में आप लोगों का फिर से स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम सुगम हिंदी व्याकरण का चैप्टर उपसर्ग और प्रत्यय को पढ़ेंगे। बच्चों, उपसर्ग दो शब्दों से मिलकर बना है, उप प्लस सर्ग। उप का अर्थ है समीप और सर्ग का अर्थ है सृष्टि करना। उपसर्ग का अर्थ हुआ किसी शब्द के समीप आकर नया शब्द बनाना। बच्चों, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, जैसे अध खिला, इसमें उपसर्ग है अध और खिला उसमें शब्द जोड़ दिया तो क्या बना? अध खिला। पर तंत्र, इसमें उपसर्ग है पर और तंत्र शब्द जोड़ दिया तो परतंत्र बन गया। उप प्लस हार, उपहार, मतलब एक नया शब्द बन गया, यानी जिसके पहले अध, पर तथा उप शब्द शब्दांश लगाकर नए शब्द हमने बनाए। शब्दांश का अर्थ होता है शब्द का कोई अंश। बच्चों, इसकी परिभाषा इस प्रकार है, वह शब्दांश जो किसी शब्द के पहले जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन या विशेषता लाते हैं उन्हें उपसर्ग कहते हैं। उपसर्ग के प्रयोग से नए शब्द के अर्थ में परिवर्तन आ जाता है, अर्थात भाषा के वे छोटे से छोटा सार्थक खंड जो शब्द के प्रारंभ में लगकर नए शब्द का निर्माण करता है उसे उपसर्ग कहते हैं। उपसर्ग का अपना स्वतंत्र अर्थ नहीं होता। जब किसी मूल शब्द के साथ कोई उपसर्ग जुड़ता है तो उसके अर्थ में परिवर्तन होता है। जैसे उप प्लस वन, उपवन, उप का कोई अर्थ है नहीं, पर वन उसमें लग गया तो उपवन हो गया। वी प्लस योग, तो इसमें वी जोड़ दिया तो वियोग हो गया। ऐसे कुछ एग्जाम्पल और भी हैं। शब्द जैसे दिए गए हैं ज्ञान, देश, विभिन्न, इन शब्दों में हमको शब्दांश वी जोड़ना है। तो ज्ञान में हमने वी जोड़ा तो विज्ञान हो गया, देश में वी जोड़ा तो विदेश हो गया, भिन्न में वी जोड़ा तो विभिन्न हो गया, मतलब ये नए शब्द बन गए। बच्चों, हिंदी में चार प्रकार के उपसर्ग होते हैं, संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, उर्दू के उपसर्ग और संस्कृत के अवयव। जैसे संस्कृत के उपसर्ग अधि, अधिपति, अधिकार, परा, पराजय, पराक्रम, आ, अकाल, अज्ञान, उप, उपराष्ट्रपति, उपनाम और हिंदी के उपसर्ग जैसे अन, अनपढ़, अनजान, स, सपरिवार, सफल। इसमें अन में क्या पढ़ अन जोड़ दिया हमने, पढ़ जोड़ दिया तो क्या हो गया बच्चों, अनपढ़ हो गया। अन में जान जोड़ दिया तो अनजान हो गया। सा में परिवार जोड़ दिया, परि, सा परिवार हो गया। सफल में यानी सफल है जो, तो फल में हमने सा जोड़ दिया तो क्या हो गया, सफल हो गया। जैसे उर्दू यानी उर्दू के भी उपसर्ग हैं, खुश बू यानी खुश में बू जोड़ा तो खुशबू हो गया, खुश में बरी जोड़ा तो खुशखबरी हो गया, हम हम सफ़र, हम उम्र, यानी बहुत सारे इस प्रकार के एग्जाम्पल हैं। जैसे ला ला में हमने जवाब जोड़ा तो ला जवाब हो गया, ला में वारिस जोड़ा तो ला वारिस हो गया, हर में यानी हर घड़ी घड़ी जोड़ दी, हर में घड़ी जोड़ा तो हर घड़ी हो गया, हर दम, हर पल, ऐसे बहुत सारे शब्द बना सकते हैं हर से हम। संस्कृत के अवयव यानी निर में हमने निर्मल बना, निर से निर्धन बना, सह से सहपाठी नया शब्द बना, और सहचर बना, और बहुत सारे भी बन सकते हैं। अंतर शब्द में अंतर्राष्ट्रीय नया शब्द राष्ट्रीय जोड़ दिया तो अंतर्राष्ट्रीय बना, अंतर से मन बना, चिर में जोड़ दिया तो चिर चिरंजीवी, जीवी जोड़ा तो चिरंजीवी बना, चिर में काल जोड़ा तो चिरकाल बना। ऐसे बहुत सारे शब्द हम उप, आगे जो उप शब्द लगा करके, उपसर्ग लगा करके संस्कृत के, हिंदी के, उर्दू के ये उपसर्ग बना सकते हैं। इसी प्रकार बच्चे प्रत्या, प्रत्या प्रति प्लस आ, प्रत्या, प्रति यानी साथ में पर बाद में आए मतलब चलना, शब्दों के साथ पर बाद में लगने वाला। प्रत्यय के कुछ नियम है बच्चों। प्रत्यय शब्दांश होते हैं, शब्द के बाद में लगते हैं, उपसर्ग शब्द के पहले लगते हैं, प्रत्यय शब्द के बाद लगते हैं। ये अर्थ में बदलाव लाते हैं। बच्चों प्रत्यय के भी कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे उपरोक्त उदाहरणों से, जैसे दूध वाला, सब्जी वाला, यानी खिलाड़ी, जैसे बाला वाला, इसका कोई अर्थ है नहीं, आड़ी इसका कोई अर्थ है पर इसके आगे ना हो करके मतलब दूध लगाए, है ना, तो वाला दूध वाला सब्जी में हमने लगा दिया। प्रत्यय हमेशा कहाँ लगता है बच्चों? बाद में। हमने वाला शब्द इसमें जोड़ा तो सब्जी वाला हो गया, दूध के आगे वाला शब्द जोड़ा तो दूध वाला हो गया। कि यानी सब्जी, दूध तथा खेल शब्द में क्रमशः वाला, आड़ी शब्दांश जोड़ने पर नए शब्द जैसे सब्जी वाला बन गया, दूध वाला बन गया, खिलाड़ी शब्द बने। वाला तथा आड़ी शब्दांशों का कोई सार्थक अर्थ नहीं है, मतलब इसका कोई अर्थ नहीं है, परंतु सब्जी तथा खेल शब्दों के पीछे जोड़ने पर उसके अर्थ में परिवर्तन आ गया। इसे ऐसे ही शब्दों को प्रत्यय कहते हैं। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं बच्चों। अब इसकी भी इस प्रकार परिभाषा है, ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर उस शब्द के अर्थ में परिवर्तन या विशेषता उत्पन्न कर देते हैं, वे प्रत्यय कहलाते हैं।
बच्चों, शब्द है जैसे धर्म, वर्ष, हृदय, समाज और एक शब्दांश है, इसमें हमको क्या जोड़ना है? एक प्रत्यय जोड़ना है। प्रत्यय कहाँ लगते हैं? पीछे। इसको हमको पीछे लगाना है। धर्म यानी एक हमने प्रत्यय जोड़ा तो क्या हो गया? धार्मिक। वर्ष में एक प्रत्यय जोड़ा तो क्या हो गया बच्चों? वार्षिक। हृदय में एक प्रत्यय जोड़ा तो क्या हो गया? हार्दिक। समाज में एक प्रत्यय जोड़ा तो क्या हो गया बच्चों? सामाजिक। ऐसे भी बहुत सारे एग्जाम्पल हम इस प्रकार बना सकते हैं बच्चों। प्रत्यय के दो भेद होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। कृत प्रत्यय क्रिया के अंत में लगकर उसे संज्ञा और विशेषण का रूप देने वाले शब्दांश कृत प्रत्यय कहलाते हैं। कृत प्रत्यय से बने शब्द कृदंत कहलाते हैं। जैसे प्रत्यय है वाला, प्रत्यय हमेशा कहाँ लगता है बच्चों? बार बार मैं आपको बता रही हूँ, पीछे लगता है। तो हमने गाने वाला, पढ़ने वाला, भागने वाला, चलने वाला, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल बना सकते हैं। दूसरा है हार, होनहार, पालनहार, बहुत सारे इसके भी हम एग्जाम्पल बना सकते हैं। कृत प्रत्यय से बनने वाले शब्द कर्ता अथवा कार्य करने वाले का ज्ञान कराते हैं। तद्धित प्रत्यय वे प्रत्यय जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण अथवा अवयव के अंत में लगाए जाते हैं। किसके अंत में लगाए जाते हैं बच्चों? संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के अंत में लगाए जाते हैं। वे कौन से प्रत्यय कहलाते हैं? तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। इनके योग से बनने वाले शब्दों को तद्धितांत कहते हैं। प्रत्यय है इया और ई, तो उदाहरण हम बहुत सारे बना सकते हैं। इया जैसे घटिया, बढ़िया, ई से बनाया, बंगाली, जंगली, है ना। इसमें बड़ी ई लगा है तो मात्रा हमें बड़ी ई है, प्रत्यय में ई बड़ी है और मात्रा भी फिर हम किसकी लगाएंगे? बड़ी ई की लगाएंगे। जहाँ प्रत्यय छोटी ई वाला आएगा तो वहाँ पे मात्रा हम छोटी ई वाली लगाएंगे बच्चों। उपसर्ग और प्रत्यय दोनों ही शब्दांश हैं, दोनों का स्वतंत्र रूप में ना तो कोई अस्तित्व है ना ही इनका कोई अर्थ है, परंतु फिर भी दोनों में अंतर है। उपसर्ग शब्द से पूर्व लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं, जबकि प्रत्यय शब्द के अंत में जुड़ते हैं और नए शब्द का निर्माण करते हैं। जैसे यहाँ पे उपसर्ग दिया है ना, उपसर्ग क्या है? ना, और उसमें शब्द है लायक, तो नया वर्ड क्या बना? नालायक। और जैसे प्रत्यय खाने वाला, यहाँ पे शब्द क्या है? खाने, और प्रत्यय जोड़ा वाला तो बना खाने वाला। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हम बना सकते हैं बच्चों। Thank you बच्चों, स्टे होम स्टे सेफ।